हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब लेकिन इस सब के बीच नागरिक्ता कानून पर अब सरकार और विपक्ष में लड़ाई जो है वो सीधे हिंदू मुसल्मान पर आ गई है बीच पी नारूप लगाया कि नागरिक्ता कानून के विरोध की आड़ में तरसल कॉंग्रिस हिंदूओं को गाली देने का काम कर रही है विपक्ष ये कहता आया है कि इस कानून से मोधी सरकार ने दिखा दिया कि वो तो मुसलिम विरोधी है इसी पर करेंगे चर्चा नागरिक्ता का नाम आखर कब तक हिंदू मुसल्मान नागरिक्ता के नाम देश में छिडा है संग्रा आज भी स्टड़क पर मंता ने खोला मोर्चा आज पुरा देश में देखिए और हिंदूस्तारी इन से सब्सक्राइब क्या फिट दुबारा हमको आजादी के लिए रेटना पड़ेगा विजेपी त्यार करेगा कौन नागरिक है और कौन नागरिक नहीं है CAA पर रोग से सुप्रमकोट का इनका चार हफते में सरकार से मांगा जवाब राजनीती के मैदान में CAA पर चैलेंज चैलेंज का खेल हमारा स्वतंत्र देव आपके सामने चार्चा करने के लिए तैयार हम कहना चाहते हैं कि जहाँ चाहें वहाँ विकास पर भाहस करना चाहें हम समाजवादी लोग पर यार है दुस्रें भी गोस्ते हैं कि हम से करो नागरिवाले से करो तैयार के चार्चा के चार्चा करो I give an open challenge both to the Prime Minister and the Home Minister on one side and me on the other let's debate on all the issues confronting this country महराष्ट्र के मंत्री अशोक चोहान के बयान से हिंदू मुसल्मान कॉंग्रेस पार्टी मुसल्मानों से पूछ कर ही सरकार बनाती है हिंदूों से बाकी जो संप्रदाएं हैं उनसे बाकी धर्म से कोई लेना दिना कॉंग्रेस पार्टी का नहीं नागरिक्ता के नाम कब तक हिंदू मुसल्मान? नागरिक्ता के लिए उन्हीं ये बताना चाहिए कि आकर नागरिक्ता पर ये कन्फियूजन क्यों है? देखे 31 अगस 2019 को असम में एनर्सी की फाइनल लिस्ट आई थी, असम में सुप्रम कोर्ट मॉनिटर्ड एनर्सी हुआ, उसमें चर्चा ये कि 19 लाख लोगों को बाहर किया गया, ऐसी चर्चा रही, अच्छा चर्चा इसने भी जोर पकड़ा कि बाहर होने वालों में ज्याद नहीं रहा है, अब इसके बाद एक कानून आया देश में नागरिक्ता संशोधन कानून, मतलब वो एनर्सी का अलग मुद्दा था, इसके बाद कानून आया, जो 11 दिसंबर को संसत से पास हो गया, ठीक है, फिर आगे ये हुआ कि जो कानून बना, उसमें ये कहा गया कि CAA, ये नागरिक्ता संशोधन कानून, तीन देश, पाकिस्तान, बांगलादेश, अफगानिस्तान, वहाँ पे अलप संख्यक, छे धर्म, इन छे धर्मों को गिना गया, चिन्हित किया गया, जिसमें हिंदू, सिख, इसाई, बौध, पार्सी, जैन, उन्हें नागरिक्ता दे जाएगी, अच्छा, ये CAA से इन तीन देशों के मुसल्मानों को बाहर रखा गया, मतलब इन तीन देश के मुसल्मानों को नागरिक्ता नहीं, अब CAA के बाद NPR और NRC, इसे लेकर लोगों में भ्रम है, हाला कि सरकार की तरफ से बार बार इस बात को दोहराया जाता है, कि NRC को लेकर सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया, लेकिन डर ये है कि दस्तावेज हमारे पास होंगे नहीं, अगर NRC होगा, तो अगर हमारे पास दस्तावेज नहीं निकले, फिर अगर हम उन छे धर्मों में नहीं आते, हम मुसल्मान है, तो हमें तो जी देश से बाहर कर दिय जाएगा, ये कंफ्यूजन ने लोगों में, ये लोगों का भ्रम है, जो मैं आपके सामने रख रही हूं, और इस भ्रम को दूर करने के लिए सरकार की तरफ से क्या कुछ कहा गया है, मुझे लगता है आपको वो भी जानना चाहिए, कि इस पूरे मामले पर लोगों के इस समझते हुए सरकार बार-बार इस बात को दोहराती है कि CAA नागरिक्ता संशोधन कानून भाई ये कानून नागरिक्ता देने वाला है, ये कानून किसी के नागरिक्ता छीनने वाला नहीं है, ये बात बार-बार प्रधान मंतरी, ग्रे मंतरी सब की तरफ से कही गई, देश मुसल्मानों को डरने की कोई जरूरत नहीं है बाकाइदा मुसल्मानों का नाम लेकर i aşवासन १ृद प्रृधान मंतरी ग्रय मंतरी ने देश के लोगों को दिया है अभी NRC पर कोई चर्चा नहीं है मेरी सरकार ने अरसी पर कोई चर्चा नहीं की यह बात खुद देश को देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बताई है तो फिर आकरकार नागरिक्ता का नाम कब तक हिंदू मुसल्मान ये मेरा सवाल है और मुझे लगता हमें गौरव भातिया से शुरूबात करने चाहिए गौरव मैं आपसे समझना चाहती हूँ कि बाई सरकार क की तरफ से या आज कल डिबेट्स में जब आप लोग आते हैं समुद्दे पर तो आप लोगों की तरफ से बार-बार ये बताया जाता है कि जो सड़क पर जो प्रदर्शन का रही है जी वो तो मुसल्मान है आप देख लो जी कहां का प्रदर्शन हो रहे है दिल्ली का शाह रोमाना जी देखिए आपने कहा कि भ्रम तो मैं भ्रम शब्द से ही शुरुआत करूँगा आज देश में स्तिती ऐसी है कि विपक्ष के पास भ्रम का अस्त्र है और सत्तारूर भाजपा के पास ब्रमास्त्र है ब्रहमास्त्र है सच्चाई का ब्रहमास्त्र है नरेंद्र मोदी जी और हमिच शाजी का ब्रहमास्त्र है पारलिमेंट का ब्रहमास्त्र है सम्विदान का और ये मैं क्यों कह रहा हूँ आज सर्वोट न्याले ने रुमाना जी क्या कहा मैं कोट के अंदर ही था मैं आपको बताता हूँ दलील दी गई याची का करताओ की तरफ से कि इस खानून को रोक दिया जाए वहाँ पे कुछ जो दलीले थी वो तत्यात्मा करूप से भी सही नहीं थी सरवोट न्याले ने जैसे पहले अब दुबारा रोक लगाने से मना कर दिया ये क्यों किया जैसा आपने बताया C.A.A. को आप चुनौती देंगे और उसके बाद कहेंगे कि इस पे रोक लगा दो अरे C.A.A. से कौन सा देश का मुसल्मान है जिसका हग चीना जा रहा है C.A.A. तो नागरिकता देता है लेता नहीं है दूसरी बात आप मुझे बताईए मैं हिंदू मुसल्मान में नहीं जाओंगा कोई भी प्रदर्शन जारी हो गौरव भाटिया मेरा सवाल सर आप कहरें आप हिंदू मुसल्मान में नहीं जाएंगे लेकिन मेरा सवाल तो बिलकुल यही था सर आप अभी कहरें आप हिंदू मुसल्मान में जाएंगे नहीं लेकिन जो बयान आते हैं नेताओं के मैं सवाल आपसे फिर दोहराती हूं सर ताकि आप स्पेसिफिकली मेरे सवाल का जवाब दे सड़क पर उत्रे हुए प्रदर्शन कारियों पर मुसल्मान का ठपा लगाते हैं और सियासी दल जो विरोग करते हैं उनको आप हिंदूओं को गाली देने का काम कर रहे हैं ये कहते हैं तो मैं तो यही जानना चारी हूं ना सर कि नागरिक्ता का नाम हिंदू-मुसल्मान क्यों गौरव भाटिया यही तो सवाल है मेरा आप मुझे थोड़ा समय दे दीजे मैं उत्तर दूँगा लेकिन क्रामवार तरीके में जिससे दर्शकों को सचाई भी पता चले सबसे पहले ये बताईए संसक्त से एक कानून पारित होता है क्या किसी भी प्रदेश की सरकार को ये हक है कि वो कहे कि हम इसको लागू नहीं करेंगे अरे अगर सोचिए इस देश में कह दिया जाए कि वक्फ एक्ट लागू नहीं होगा शरीयत आग्ट लागू नहीं होगा हम भी कह दे हज आग्ट लागू नहीं होगा तो क्या जंगल राज नहीं हो जाएगा तो पहली गलती तो विपक्ष की यह है दूसरी बात कपिल सिब्बल अभिशेक मनू सिंग्वी जब इन से प्रश्ट किया गया क्या प्रदेश की सरकारे जहां पे विपक्षी पार्टियों की सरकार है इसको लागू नहीं कर सकती उन्होंने का नहीं यह गलत है अगर संसद ने कानून पारित किया है तो इसको लागू होना पड़ेगा अब आप मेरे सवाल के जवाब से बच रहे हैं लेकिन जिस तरीके से आपने यहां पर हजयत का उधारन दिया मतलब मुसल्मानों से जुड़े हुए जो कानूने आप उसका उधार और ना चाहते हुए भी आपने अपने जवाब में बता दिया किस तरीके से पूरा मामला जो है वो हिंदू-मुसल्मान पर ही आ रहा है हिंदू-मुसल्मान पर यह पूरा मामला तैसीन पुरवाला का मैं रुक करूंगी तैसीन कहिए अपनी बात उसके बाद मैं आगे लू प्लीज दुबारा आओंगे सर तो मुझे एक मिनिट देने में आपको प्योंतर हो रहा है बताइए रोमाना जी एक ही मिनिट बांगा तो आपने मुझे आपने मुझे मैं बात करना चाहता हूँ अगर अगर सराउंड साउंड बंद हो आपके शो में शिरकत करने के ल बीजेपी की मानता है और जो लोग प्रोटेस्ट करें देश द्रोई है बीजेपी के वजीरे आला आसाम के अंदर सोनोवाल साहब कहते है कि सिये लागू नहीं होगा यानि 31 डिसेंबर 2014 का डेडलाइन नहीं होगा 85 अकॉर्ड का 71 डेडलाइन होगा तो क्या सोनोवाल बंगलादेशी है बंगॉल परस्त है या पाकिस्तान परस्त है इनके वजीर आलजा ट्रिपूरा में कहते है एनर्सी ट्रिपूरा में होगा नहीं आप मुझे फैक्ट चेक कीजिए टेलिग्राफ का हेडलाइन था अपी का सिस्टर पेपर है क्योंकि मेरी पैदाईशी बं हमें स्टे नहीं चाहिए हमें स्टे नहीं चाहिए पता है हमें स्टे क्यों नीचे मेरा ट्वीट आप 9 बजे का पढ़िए क्योंकि जो मौझूदा हुकूमत है इन्होंने रिप्लाई ही फाइल ने किया जो मौझूदा हुकूमत है उन्होंने आज तक रूल्स ही फ्रेम न के समय का हमें दर्शक के समय की थोड़ी सी कदर करनी की आप जो पूरी कहानी सुना रहा है सर अब लगातार एभी पी न्यूस पर सुबह हमने कवरेज की सर और जो आप बता रहे हैं दिल्ली में चुनाव है सर कॉंग्रस के निताओं को मंच मिल गया है शाहीन बाग में जा रहे हैं महाँ पर पब्लिक भी जुटाने की कोई टेंशन नहीं है पब्लिक पहले से ही बैठी हुई है मंच मिल गया है माईक हाथ में पकड़ो जो मन में आय कहो और निकल लो यही हो है सर मैं आपको फैक्शल बात कह रहा था आपने रोका कोई ने वह आपका दिकार में एक ही लाइन कहता हूँ अगर यह कानून पर आपको फैसला करना था मैं प्रेटिशनर हूँ मौजूदा हुकमन इसका जवाब क्यों नहीं रेती क्यों बागती है और आप ओनस मुझ प करना है चार वीक में मौझूदा उकोबत को आंसर करना है साथ कानून एप्रिल में लागो होना है अगर अप्रिल में लागो ने चार हप्तों में इनको आंसर करना जाए यह लगता है क्योंकि वाचपई जी के से कानूनी दावपेज के हिसाब से बातें गुमाई जा रही है वाजपेजी आजए ये जल्बी से आप यह कर रहे हैं अगर आप इसको जीत पांते हैं बहुत अच्छी बात है यह आज का जो फैसला है ना जीत है नहार है इसे नॉर्मल रूटीन हुआ गया कि साथ पिटी लेकिन सड़क पर जो हो रहा है यह यहां पर जो पॉलिटिकल पार्टी जो है वो हिंदू-मुसल्मान के जो रास्ते तलाश लिया है सर यह तो मतलब बढ़िया तरीका हो गया फिर हिंदू-मुसल्मान का सारा लबो-लबाब इस CAA के खिलाफ एक ही चीज़ है कि लेकिन प्रोटेस्ट में पॉलिटिकल पार्टी जा रही है वहां इस्टिगेट कर रही है भरका रही है लोगों को गुम्रा कर रही है यह सरासर गलत है मैं असीम बकार साब कर लेती हूँ और असीम बकार साब इसमें तो शायद आपके निताव ने तरीके से महारत हासल कर लिए उवैसी साब तो खुली चुनौती भी दे रहे हैं कि साब दाड़ी वाले से आजाओ डिबेट कर लो टीयार्पी आजाएगी टीयार्पी भी उनक सारोप लग रहे हैं आप लोगों पर भी और असद उद्दीन वैसी पर भी किये तो बिल्कुल जिन्ना बन गए असद साहब मुसल्माने इसलिए हम हिंदू मुसल्मान ने करते हैं असद साहब जो है वो अपनी आइडेंटिटी दिखाना चाहते हैं वो अपने आपको मुसल्मान के तौर पर प्रिजेंट करना चाहते हैं वो मुसल्मानों की हमदर्दी चाहते हैं सर वो मुसल्मानों के रहनुमा बनना चाहते हैं सर बढ़ना क्या जरूरत थी असदुद्धी नुवैसी को अपनी दाढ़ी का जिक्र करने की सर क्या एक नागरिक के तौर पर वो चुनाती नहीं दे सकते थे कि आईये साब मुझसे बहस कर लिजे तो हिंदू-मुसल्मान तो सर असदुद्धी यह कहा जाएगा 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 चलिए बोलू अब जवाब दूँ जी बिलकुल इंतजार में हो देखे एक ट्वीट हम लोग सब कुछ बोलते हैं कोई ज़रा सी बात है माजियम की तरफ से कह दी आती है तो पाकिस्तानी है देश द्रोही है बाबर की आउलाद है लाओ एनी फॉर्नर इन्माई स्टेट तो सर्बनंदा सुनावाल ने तो सीधा सीधा चैलेंज किया सनाफ गुजरात और सनाफ जैन को तो आपने क्यों नहीं चलाया अब यह सर्बनंदा सुनावाल मुगले आजम हैं नादिरशाद दुरानी हैं मुहमद गौरी हैं पुरा हिंदुस्तान विरोध कर रहा है इस कानूं का ठीक है और शास आप कह रहे हैं कि ममता जी को अघ्लेज जी को चैलेंज है अच्छा दो लाइन का जवाब आपके परवक्तानी देपाएंगे दो लाइन के जवाब सर्टी के आपने बात पूरी कर लिए आपने जो सव बाबर की ऑलाद हैं कभी हम पाकिस्तानी हैं मुझे लगता है कि हमें सुनाना चाहिए कि वो जो चोटे हो वैसी है ना उन्होंने किस तरीके का बयान दिया है वो किस तरीके से खुद बड़े गौरवान बेत हो रहे हैं अपने आपको बाबर का वंच्छ बताते हुए इस मुल्क पे हुकवरानी और जामा दीती है ये मुल्क मेरा था मेरा है इस मुल्क के चंपे चंपे पर मेरे अजमत के निशानिया मुझूब है मेरे अबावस्दान ने इस मुल्क का चार मिनार दिया मस्जिद दिया जामा मस्जिद दिया फुतों मिनार दिया अरे इस आपको तो सर बावर की अवलादों से आपती हो रही थी यहां पर यापी की पार्टी के निता है सर यह तो तुर्क मंगोल मुगल सब को इन्होंने अपना बाप बता दिया सर अब बताईए स्में मैं क्या कह सकती हूं सुना अपने अपने निता को कि इसमें आपको बुराई क्या लग रही है कुछ लोग अपने आपको ना तुर्हां कोड़ से अऎलात। कि यह मौका मिल गया नआ हिंदू- लेकर आई कर रहें कि मुझे यही दिक्कत है कि आपको दिक्कत क्या है मुझे यही दिक्कत है में हिंदोस्तान कि नागरे को और सब्सक्राइब कर दो हमारे देश में जो एक मुख्यमंत्री सर्बनंदा सुनवाल जी है उनकी तुल्ला हफी सहीद से करना अतंगवादियों से करना अपने आपने ए आएम आएम की सोच दिखाता है पहली बात दूसरी बात मैं इनको बता दू यह 800 साल हमने हुकूमत करी यह सब जो लवज है ना यह भड़काओ भाशण ही है रोमाना जी आट सो साल हुकूमत करी अरे इस देश का इतिहास आठ हजार साल अस्ती हजार साल भी पीछे मिलेगा और हुकूमत करना हमारी मेहनच से बना जो ताज महल बना संगे मरमर जो लगा वो भारती धरती का लगा इसलिए यह सब भड़काओ बयान देना यह बंद करें चीसली बात आप कहती है धर्म लाया रुमाना जी आपको पूछना चाहिए क्या मजजद से CAA का प्रदर्शन होगा जामा मजजद से यह बात नहीं हुई मजजद से क्यों प्रदर्शन होगा धर्म कौन लाया धर्म यह लोग लाए और हाग भी अपील करता हूँ जो मोदी जी और हमिट शाह जी ने करी कि हमारे देश का जो मुस्लिम नागरिक है उसका कोई हग छीना नहीं जाएगा CAA में और सरवोत तैले के पैसले का इंतजार होना चाहिए यही वैलिड पॉइंट का रभाटिया मुझे लगता है आपके यह जो पॉइंट उठाया है तो यह उपकी अप्ती सोच है इस पर जैदी साब को जवाब देना चाहिए जैदी साब फिर आप लोगों को दिक्कत होने लगती है कि साब मुसल्मान का ठपा क्यूं लगा रहे हो प्रदर्शन कारियों पर यह तो हिंदुस्तानी हैं जो हात में तिरंगा लेकर असर खतम हो जाता है तो यह अंदाजा लगाई यह मुसल्मानों का अभला नहीं है वाँ सुन लेए यह नहीं है फैसला लिक्ता तो आप यह कहरें आपके बीश में कोई नहीं बोला था सर पहली बार बारी आई है जैदी साब की उने दिजिए फिर जवाब आप भीजेगा लेकिन खौरफ भाटिया की बारी नहीं है जैदी साब की पूरे शो में आप बारी आई है मरियादा में सैयम के साथ आप लोग अपनी अपनी बात रखें जैदी साब आपका वक्त है आप बोलिए गौरफ भाटिया आप लोट कर लीजे आपको जो आपकी दर्श करानी है बाद में कराईएगा सर प्लीस आईए जैदी साब फैसला लिखा हुआ रखा है पहले से खिलाफ आप क्या खाक अदालत में सफाई देंगे मैं पूछना चाहता हूँ आंदोला में एनार्सी के खिलाफ है यह लीजिए अदालत पे प्रश्ट उठादी आपके चैनल पर बोले दीजिए अब गोरा बाटिया को भी पेट में इसे इन्हें यह तो चुपाईया रुमाना जी वर्ना ऐसी डिवेट में नहीं से वकील हूँ यह तो मुझसे कहते हैं कि आप सुपर से जब आप इसमें सब्सक्राइब बोलते हैं मैं नहीं बोलूगा है सब्सक्राइब अपनी अपनी बात रख रहे हैं जरा सब्सक्राइब अपनी आपती बोलने तो पहेंगे या नहीं बोलने देंगे जैदी साब को यह आप ठामकर आएं कि जैदी साब जो बोले हैं वो देश सुने नपाए इसा नहीं हो सकता है यह कि इस तुनेगा हर आवाज सुनी जाएगी इस देश में किया मांग कर रहेैं किसके मांग कर आहिए की आए नहीं क्राइए है किक निन जांए कुछ नहीं होता लोग तंतर में बागी जो होते हैं वो सब नौकर होते लोग तंतर में और लोग तंतर की लड़ाई के अंदर ज़िस्टा सवाइए पहली लाइने वीड़ा भारत के नागरिक यह दिदार ने इस तरीके कि शब्दावरी पर प्लीजिय करें ना सर्थ अपने अपने बार प्लीजिय कर रहें चोड़िया आप संब्सक्राइब यह जो आपके चैनल पर बोल दिया है रोमाने थी यह इतना पती जड़ा के वह दिद्र भाएंग हैं कर आप यहां पर को पैनलिस्ट को आप कैसे आतंगवादी कह सकता हैं जैदी साब जैदी साहाब मैंने उनको तोका जैदी साहब जैदी साहब तोका उठाव साहब उसले मैं विस यह तरीक attracts करने तरीक नहीं यह तरीका कर सकते हैं मुझे आप दोनों को रोकना पड़ेगा ये बेहद आपती जनक भाशा है सर हर परफ से इसी तरीके करता है चीक है सर आपका मैं भी नहीं चाहती हूं तो मेरे साथ ऐसे पैनलिस्ट बैठें जो अपने को पैनलिस्ट पर इस तरीके क्या है कहा है और दूसरा साब नकाम जबाइब यूजब करें यूजब अवी तो दिकत है नहीं सब ठपा लगाना लगते हैं अब तक अब कोई यहां हम छे लोग बैट कर अगर बात नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे तो आगे चर्चा इस दिशा में लेकर जानी थी वहां पर जो लोग बैठे हुए हैं उनके साथ बात कैसे बनेगी यहां छे लोग नहीं बैठके अराम से बात कर पारें सर दर्शक देख रहा होगा वो सोच रहा होगा बताओ यह चांटा की बास एक मिनट एक मिनट एक मिनट जबी साब मुझे लगता है हमें तैसीन का रुक करना चाहिए तैसीन बहुत देर से अपनी बारिक पर आई आए त तैसीन अपनी बात रगदें उसके बाद मैं आपके पास आउंगे आईए तैसीन फ्लीज आईए अरे छोड़ी आप अपना काम करिए तैसीन साब प्लीज गौरव भाट भाई ने एक बात कही आपने उससे सर आया आपने कहा देखो एनारसी की बात बिल्कुल नहीं और हम से दो संशेप में पॉइंट्स रख दूगा अपने कहा संशेप में एक एन पी आर एन रसी और सी ए तीनु भी नाइंटीन फिफ्टी फाइव सिटिजिन शिप अमेंडमेंट के तहत आते हैं क्या ये पॉसिबल है रोमाना जी क्या आधा प्रेगनेंट कोई व्यक्ती हो आ या तो कानून लागो होगा है तो कानून लागो ने होगा आधा कानून लागो ने होगा आधा कानून तो लागो ने होगा दूसरी बाद बॉलिए क्यूंकि टेक्निकली ये कहा जाता है और मुझे लगता है कि वाच्पर इस बहतर बता पाएंगे कि NPR बिलकुल सरकारी द वो गुपचोप रात के अंधेरे में नहीं आ जाएगा उसके लिए प्रॉपर प्रक्रिया होगी नोटिफिकेशन होगा जो आएगा और वो प्रक्रिया भी शुरू नहीं किये सरकार ने मेरे कांसे वासपाई से बेटर बता पाएंगे लेकिए CAA में आप अब्जेक्शन है वो सुप्रिम को डिसाइड करेगा NPR कोई उसमें डिस्प्यूट है नहीं NRC अभी आया नहीं है जबकि आपको मालूम है कि NRC का प्रोविजन इन्बिल्ट है NPR के साथ ही इन्बिल्ट है और वो सिटीजन्सिप एक्ट का हिस्सा है तो उसमें कोई कानून नहीं आना है लेकिन प्रदानमंत्री ने जब कमिट्मेंट कर दी कि NRC नहीं आया है कोई चर प्रदानमंत्री ने जवाब दे सकते हैं तो का मुझे बीच में रोमाना जी आपने टोका मुझे बीच में बीच में जल्दी से आये समय मेरे पास इतना ही है आपने मुझे टोका मेरी बात तो खतम होने दीजिए उतैसी ना रही हूं आपके पास बास मैं एक बात कहूंगा क्योंकि कानून कानून की बात हो रही है तो मैं आपको बता दूए जो कहता है नहीं होती है जिरे मंत्री बात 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 बहुत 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 धनेवाद मैं ऐसे नहीं बहस कर सकती हूं ना दर्शकों का वक्त भी बरबाद है होता है मैं constructive बहस लेकर आती हूं कि दर्शक जो मेरा शो देखे एक समझ बना कर जाए चलिए आज हमने यह जो बहस की है वहस के बाद मेरी राय बहुत साफ है कि लोकतंत्र में समबात से ही समधान होता है विरोत करड़े वालों से बाचीत कर विवाद सुलजाना सरकार की ही कि जिम्मेदारी है मेरी नजर में बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का समधान की शपत में आज के शो में हमारे साथ बनी रहने के लिए